बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक skin whitening face pack कि आपकी स्किन को one to two tone lighten up करेगा और इसके इस्तेमाल से आपकी स्किन में एक शाइन आना शुरू हो जाएगी। और जिन लोगों के फेशियल हेयर है, अगर वो इसका इस्तेमाल मुसलसल करते हैं तो इस स्किन पैक से उनके फेशियल हेयर नेचुरली ब्लीच होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि इसमें मौजूद इंग्रेडिएंट्स नेचुरली ब्लीचिंग पावर रखते हैं जो कि ग्रेजुअली आपके स्किन टोन को लाइटन अप करेंगे। तो फिर इंतज़ार किस बात का, चलते हैं वीडियो की जानिब। लेकिन उससे पहले आपको करना छोटा सा काम, और वो ये है कि सब्सक्राइब टू my channel और let's start the video.
अच्छा जी, सबसे पहले आप लोगों ने ले लेना है एक क्लीन बाउल। हमारा सबसे फर्स्ट इंग्रेडिएंट है माल्टे के छिलकों का पाउडर। ये देखिए, माल्टे के छिलके के पाउडर को आपने अपने पास महफूज करके किसी एयर टाइट कंटेनर में रखना है। ये बहुत ही अच्छा ये आपकी स्किन को नेचुरली ब्राइटन और लाइटन अप करता है। माल्टे के छिलकों का पाउडर को हम शामिल करेंगे दो बड़े चाय के चम्मच। उसके बाद हमारा सेकंड इंग्रेडिएंट है कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर को हम अपने किचन के मुख्तलिफ़ चीज़ों में तो इस्तेमाल करते हैं, ये आपकी ग्रेवीज़ को थिक करने में इस्तेमाल होता है, स्पेशली सूप वगैरह में इस्तेमाल होता है, लेकिन चेहरे के हवाले से भी इसके बहुत फ़ायदे हैं। ये आपकी स्किन के एंटी एजिंग प्रोसेस को कम करता है और आपके पोर्स को टाइटन अप करता है। कॉर्नफ्लोर हम शामिल करेंगे एक बड़ा चम्मच। हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा आपके चेहरे पे एक ख़ास किस्म की ग्लो लेकर आता है और इसके अलावा आपको जो एक्नी और ब्रेकआउट्स होते हैं उसके हवाले से भी बेकिंग सोडा एक बहुत ही सुपर फास्ट natural remedy है। यहाँ पर हम शामिल करेंगे बेकिंग सोडा आधा चाय का चम्मच। उसके बाद हमारा अगला इंग्रेडिएंट है लीमू का रस। लीमू का रस हम शामिल करेंगे एक बड़े चाय का चम्मच। नेक्स्ट हम शामिल करेंगे हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट है मिल्क यानी दूध। दूध आपकी स्किन के लिए एक नेचुरल क्लेंजर है और ये आपके स्किन को मॉइस्चराइज करता है। एक बात याद रखें कि आपने इस remedy में कच्चा दूध यानी रॉ मिल्क का इस्तेमाल नहीं करना, आपने बॉइल्ड मिल्क यानी उबले हुए दूध का इस्तेमाल करना है। दूध को आपने इतना शामिल करना है कि आपका एक फ़ाइन पेस्ट तैयार हो जाए। अब आपने इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है।
ये देखिए, ये आपके पास कुछ इस कंसिस्टेंसी का पेस्ट तैयार हो जाएगा। अब आपने इसको किस तरीके से अप्लाई करना है, आपने इसको अपने पूरे स्किन और नेक पर अप्लाई कर लेना है। आपने अपने स्किन पर एक स्मूथ सी लेयर लगा लेनी है। आपने इसको 20 से 25 मिनट तक अपने चेहरे पर लगाए रखना है और उसके बाद आपने अपने चेहरा खुश्क कर लेना है। जी तो फर्स्ट यूज़ से आपको इसका रिज़ल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। आपने इसको वीक में दो बार ज़रूर अप्लाई करना है, लेकिन अगर आप इसको मुसलसल इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके फेशियल हेयर को नेचुरली ब्लीच करेगा। तो ज़रूर ट्राई करें इस remedy को और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा।
उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की वीडियो का इख्तिताम इस बात पर करती हूँ कि ज़िंदगी उस वक्त हसीन तरीन हो जाती है जब ज़िंदगी सिरात मुस्तकीम पर आ जाती है। मेरी दुआ है कि अल्लाह करीम हर एक की ज़िंदगी को सिरात मुस्तकीम पर लेकर आए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then
अल्लाह हाफिज़।